नमस्कार दोस्तों आपका फिर से हमारे चैनल पे एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत हैं तो दोस्तों आज का यह वीडियो हमारा लास्ट वीडियो का सेकेंड पार्ट है इससे पहले हम पार्ट बन को सीख चुके हैं जिसमें हम सीख रहे थे Garb movie का गाना हम तुमको निगाहों में इस तरह चुपा लेंगे तुम चाहे बचो जिदना हम तुमको चुरा लेंगे उस गाने को हम अपने digital keyboard पे प्ले करना सीख रहे थे जिसमें हम song part को part 1 में हम पहले सीख चुके हैं और इस part two में हम इस गाने के magic piece को play करना सीखेंगे अगर आपने उस वीडियो को miss कर दिया है तो आपको उस वीडियो का link description box में मिल जाएगा आप इस वीडियो को देखने के बाद आप उसे जरू try कर सकते हैं हमने उसमें बहुत इजी तरीके से आपको समझाने का कोशिश किया है और यादि आपको इस गाने का फुल प्यानो नोट्स चाहिए तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारे ब्लॉग का लिंक चेक कर सकते हैं वहाँ आपको इस गाने का फुल प्यानो नोर्ज मिल जाएगा तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और इसे ही लेटिस्ट वीडियो के नोटिफिकसन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए तो चलिए फिर से इस वीडियो में हम देख लेते हैं कि इस गाने में और इस म्यूजिक में हम कितने केज को यूज़ करने वाले हैं E, F, G, A, B, C, C-sharp, D, E, F, F-sharp, G, G-sharp, A तो चलिए शुरू करते हैं तो गाना स्टाटिक होने से पहले हमारा मेंजिक कुछ इस तरह से है इसकद हमारा गाना स्टाट हो जाता है तो चलिए इस मेंजिक को हम पहले सीखेंगे तो हमारा पहला पार्ट है यहीं तक पहले हम सीखेंगे फिर्से आगे फिर्से सेकंड वाल्लकू इसकाद फिर्से जो हमने अभी सीखा वही रिपीट होता है लेकिन रिपीट होने से पहले एक छोटा सा मेजिक है अब रिपीट होता फिर्से तो चलिए एक बार फिर्से देखते हैं रिपीट होने से पहले वाला मेजिक इसकोद गाना स्टार्टिंग होने से पहले ये है ठीक है तो चलिए एक बार हम फिर से देख लेते हैं अब हमारा गाना स्टार्ट होता है हम तुमको निगाहों में इस तरह चुपा लेंगे इसकाद फिर से जो हमने भी मेजिक सिखा वही वाला आता है तो देखते हैं इसकोद हमारे मेजिक है दोस्तों इस वीडियो को जो पहला पार्ट है उसमें हम इस गाने को पुरे डिटेल में सीख चुके हैं तो आप अगर उसे मिस कर दिये हैं तो इस वीडियो को देखने के बाद आप उसे जरूर ट्राइ कर सकते हैं इसके बद आगे है तेरी आशिकी में जाना दुनिया भुला देंगे और इस तरह से हमारा मुखड़ा वाला पार्ट यहीं पर खतम हो जाता है और इसके बाद हमारे म्यूजिक आता है तो इसे हम डिटेल में सीखेंगे तो चली सबसे पहले बार प्ले करके देखेंगे हमारे म्यूजिक किस तरह से है और फिर बाद में हम धीरे धीरे छोटा चोटा पार्ट करके हम उसे सीखेंगे तो चली हम इसे छोटा चोटा पार्ट करके देखेंगे तो हमारे पहला पार्ट है यहींते हम पहले देखेंगे और एक बार रेपीट करेंगे आगे लिट से स्टाटिंग से आगे फिर से यहीं तक रेपीट करते हैं आगे रेपीट करते हैं अब फिर से स्टाटिंग से देखते हैं यहां तक हम पहले सीख चुके हैं तो आगे अब देखते हैं यहीं तक हम पहले देखेंगे लास्ट वाला दो पार्ट कों फिर से रेपीट करते हैं तो हमने यहां तक जो सीखा एक बार फिर से पूरे को रेपीट करते हैं आगे हैं तो आगे हम देखते हैं यहीं तक फिर से रेपीट करते हैं आगे फिर से यहीं हमारा दो पार रेपीट होता है तो एक बार स्पीट में हम देख लेते हैं और इस तरह से हमारा पहला इंटरलीवट मेंजिक यहीं पर खतम हो जाता हैं और फिर हमारा पहला अंतरा स्टार्ट हो जाता हैं तो चलिए उसे एक बार प्ले करके देखेंगे और इसके बाद हम दूसरे इंटरलीवट मेंजिक को हम देखेंगे झालिवट मेंजिक को हम देखेंगे झालिवट मेंजिक को हम देखेंगे और इस तरह से हमारा पहला अंतरा यहीं फे खतम हो जाता है और हमारे दूसरा इंटरलीवट मेंजिक को आता है तो इसे भी हम छोटे छोटे पार्ट में देखेंगे तो हमारा पहला पार्ट है इसे हम पहले देखते हैं आगे फिर से दोनों को फिर से रिपीट करते हैं आगे अब आगे हमारा है देखते हैं देखते हैं स्लो में फिर से आगे हैं आगे हैं सेकंड बाला को देखते हैं तो लास्ट दोनों को फिर से रिपीट करते हैं तो दूसरे इंटर्लिवट को पूरे को देखते हैं फिर से और इस तरह से हमारा दूसरा इंटर्लिवट भी यहें पर खते हैं और आगे हमारा दूसरा अंतरा है आखों से दिल में उतरके तेरी सांसों में भिखरके तो चलिए इसे हम एक बार प्ले करके देखेंगे किस consultant कि प्ले करने से लाओे देखेंगे झाल झाल तो दोस्तों इस तरह से हमारा वीडियो यहीं पर खतम हो जाता है और हमारा इस सीरीज का दूसरा पार्ट भी यहीं पर खतम हो जाता है I hope आपको पसंद आई होगी और आप सीख गए होगे और यदि आपने पहला पार्ट को मिस कर दिया है तो आप उस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पास सकते हैं और उसे भी आप प्ले करना सीख सकते हैं हमने बहुत इजी तरिके से उसमें भी एक्स्प्लेंट करने के कोशिश किया है तो ठीके दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक आप अपना ख्याल रखें थैंक यू